Hello all and welcome to Recognition IAS. Geography optional 2024 के इस सीरीज़ में हम लोग की ये फोर्थ क्लास है और हम लोग अपना नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं, that is earth's interior. YouTube में कुछ प्रॉब्लम थी जिसके कारण से लाइव क्लास नहीं हो पा रही है, तो रिकॉर्डेड सेशन डाला जा रहा है। यहाँ से हमारा जो geography optional का सिलेबस है, UPSC ने जो हमें प्रोवाइड किया है नोटिफिकेशन के थ्रू, यहीं से शुरू होता है। हालांकि इससे पहले जितने भी क्लासेस हुए हैं, जो भी डिस्कशंस हम लोगों ने किया है, वो सब भी इक्वली इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कहीं ना कहीं डायरेक्ट या इनडायरेक्ट फॉर्मेट में geography optional के लिए वो सारे टॉपिक्स भी उतने ही इंपॉर्टेंट है जितना कि हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। तो जितनी भी चीज़ें हैं वो आप लोगों को ध्यान रखनी है। इस सेशन के एंड में टेस्ट सीरीज़ के बारे में भी थोड़ा सा बताया जाएगा। कल आप लोगों की एक टेस्ट होगी, ओपन टेस्ट होगी, सभी के लिए ओपन रहेगी। क्या टेस्ट सीरीज़ का प्रोग्राम रहेगा, सारी चीज़ें हम लोग सेशन के एंड में बात कर लेंगे। फिलहाल ज़रा देखते हैं अर्थ इंटीरियर टॉपिक के बारे में। जब हम अर्थ के इंटीरियर के बारे में बात करते हैं, क्योंकि अभी तक हम लोगों ने जो डिस्कशन किया उस डिस्कशन में हम लोगों ने ये बात तो देख लिया कि आखिर में ओरिजिन ऑफ अर्थ क्या था। ओरिजिन ऑफ अर्थ के बारे में हम लोगों ने देख लिया है। कई सारी थ्योरीज हम लोगों ने यहाँ पर देखी, जैसे हैरोल्ड जेफरी का एक थ्योरी हम लोगों ने देखा, फिर इसके बाद से गैसियस स्टेट के बारे में हम लोगों ने देखा, लाप्लास मॉडल के बारे में देखा, फिर इसी तरीके से सुपरनोवा एक्सप्लोजन के बारे में देख रहे हैं, चैम्बरलिन की थ्योरी देखे थे। तो कई सारी थ्योरीज हम लोगों ने देखा और उसमें से सबसे जो मोस्ट रिलेवेंट थ्योरी थी वो थी बिग बैंग की थ्योरी। हालांकि फ़िलहाल में एक थ्योरी है, दैट इज़ ग्रेविटेशनल वेव की थ्योरी। ये जो ग्रेविटेशनल वेव की थ्योरी है इस पर अभी काम चल रहा है और इस ग्रेविटेशनल वेव की थ्योरी में ही सारी चीज़ों के बारे में, मतलब आज की डेट में ब्रह्मांड किस तरीके से बना है, क्या चीज़ें हुई हैं, लीगो इन्फर्मेटरी क्या चीज़ है, इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर होता है। This is the most recent theory, develop हो रही है, कई सारे नए इसमें डेवलपमेंट देखने को मिले हैं और कहीं ना कहीं ये आने वाले टाइम में एक मेजर ब्रेक थ्रू कंडीशन होगी। हालांकि इस ग्रेविटेशनल वेव थ्योरी को लेकर के ही नोबेल पीस, नोबेल प्राइज़ भी दिया जा चुका है। नोबेल प्राइज़ क्या है, ये सब चीज़ें gs की क्लास में आप लोगों ने देख रखी होंगी। तो ये हम लोगों ने डिस्कशन किया हुआ था ओरिजिन ऑफ अर्थ के बारे में। फिर हम लोगों ने बात किया हुआ है जो हमारा जियोलॉजिकल टाइम स्केल है। इस जियोलॉजिकल टाइम स्केल में हम लोगों ने ये भी देखा कि आखिर में जो अर्थ का डेवलपमेंट है वो किस पीरियड में क्या-क्या डेवलपमेंट हुए हैं, यानी कि हिस्ट्री ऑफ द अर्थ के बारे में हम लोगों ने देख लिया है। जब ये सारी चीज़ें हो गई तो अब हम लोग ज़रा अर्थ के अंदर में आते हैं और अर्थ का जो इंटीरियर है, यानी कि अर्थ का स्ट्रक्चर जो है, बेसिकली यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ। ये जो स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ है, अब हम लोग ज़रा इसके बारे में देखना शुरू करते हैं।
जब हम अर्थ के Interior के बारे में बात करते हैं सो ये कहीं ना कहीं हमारे geography का बड़ा डोमेन नहीं होता है, क्योंकि जब हम स्ट्रक्चर के बारे में देखते हैं तो ये एक नया सेक्शन होता है, एक अलग सेक्शन होता है, that is geology. Geology के जो स्टूडेंट्स हैं वो लोग बेसिकली देखते हैं इसका नेचर क्या है, कॉन्फ़िगरेशन क्या है, रिलीफ प्रॉपर्टीज़ क्या क्या हैं, क्या मैकेनिज्म यहाँ पर हो रही है, क्या मैग्नीट्यूड है, एटसेट्रा एटसेट्रा। सो बेसिकली इसके जो डिटेल्ड वर्जन होती है वो जियोलॉजी के लोग देखते हैं, जियोलॉजी का ये मेन टॉपिक बनता है। लेकिन कहीं ना कहीं हमें geography में भी इसके कुछ बेसिक्स के बारे में जानकारी होनी चाहिए। अब इन बेसिक्स में हमें ये देखना होता है कि अर्थ के Interior की स्टडी या जो अर्थ का Interior उसमें है क्या चीज़। तो हमें एक सरफेशियल बेसिस पर यह ज़रूर पता होना चाहिए कि आखिर में जो अर्थ का Interior है, इस Interior पे इन, इस Interior का डेवलपमेंट हुआ कैसे। एक तो हमें यहाँ पर इवोल्यूशन यानी डेवलपमेंट के बारे में देखना होता है, दूसरा हमें देखना होता है कि यहाँ पर आखिर में जो डेवलपमेंट हुआ है उसके पीछे की कुछ मैकेनिज्म, और इस मैकेनिज्म के साथ ही साथ में हमें ये भी देखना होता है कि इसका स्ट्रक्चर कैसा है। तो हमें यहाँ पर इसके स्ट्रक्चर के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए। तो इन्हीं तीन चीज़ों को लेकर के हम लोग डिस्कशन भी करेंगे। सबसे पहली जो चीज़ आती है सोर्स को लेकर के कि आखिर में what are the sources, तो सोर्स को लेकर के यहाँ पर जो चीज़ आती है, सोर्स में बेसिकली तीन तरीके के सोर्सेज है जो कि यहाँ पर देखी जा सकती है। एक सोर्स होता है जिसे हम लोग आर्टिफिशियल सोर्स बोलते हैं, यह हमारी आर्टिफिशियल सोर्स होती है, आर्टिफिशियल सोर्स होती है। दूसरी होती है जहाँ पर हम बहुत सारी थ्योरीज की बात करते हैं, कई सारी थ्योरीज हैं, इनके बारे में हम लोग बात करते हैं। और तीसरा होता है जो हमारी नेचुरल, नेचुरल सोर्सेज होते हैं। नेचुरल सोर्सेज में जैसे कि वोल्केनिज्म हो गया, अर्थक्वेक हो गया, सिस्मिक एक्टिविटीज़ वगैरह हो गई, इन सब चीज़ों को लेकर के देखते हैं। तो ये तीन चीज़ें हैं। सबसे पहले ज़रा हम लोग बात कर लेते हैं हमारे इस आर्टिफिशियल सोर्स के बारे में। जो हमारे आर्टिफिशियल सोर्स हैं ये बेसिकली Interior के अंदर में, यानी कि जो हमारा अर्थ का Interior है, यहाँ पर जो रॉक्स प्रेजेंट है उनकी डेंसिटी, इनके प्रेशर और इनके टेम्परेचर को देख करके ये आर्टिफिशियल थ्योरी दी गई है। तो आर्टिफिशियल थ्योरी सिंपली आप बोल सकते हैं कि it is actually the function of three things. तीन चीज़ें हैं यहाँ पर। एक है हमारी डेंसिटी ऑफ रॉक को लेकर के, दूसरी है हमारी प्रेशर को लेकर के, यानी कि जो इसके ऊपर में इनकम्बेंट प्रेशर है, और तीसरी चीज़ होती है टेम्परेचर को लेकर के। इसके डिटेलिंग अभी हम लोग करते हैं, लेकिन उससे पहले कुछ थ्योरीज भी होती हैं जिन थ्योरीज पर हमारा ये अर्थ का Interior या जो अर्थ के Interior की स्टडी है वो भी बोली जाती है। इसमें कई सारी हैं, जैसे कि शुरुआत होती है हेरल्ड जेफरी के साथ में, तो ये हमारे हेरल्ड जेफरी की मॉडल हो गई। इसी तरीके से हमारे पास में एक डेली का मॉडल आ जाता है, वॉन्डर डे ग्रास्ट का मॉडल आ जाता है, this is wander day ग्रास्ट का मॉडल आ जाता है, होम्स का मॉडल आ जाता है, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो हमारे पास में यहाँ पर भी कई सारी थ्योरीज होती हैं, कई सारी चीज़ें होती हैं।
नेचुरल रिसोर्स के बारे में अभी हम लोगों ने बात किया ही कि एक तो हो गई जो हमारी वोल्केनिज्म हो गई, दूसरी हो गई जो अर्थक्वेक की प्रॉपर्टी होती है, तीसरी हो गई जो सिस्मिक प्रॉपर्टी होती है। बेसिकली सिस्मिक वेव के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। This is seismic waves को लेकर के। हालांकि अर्थक्वेक और seismic wave both are same things, लेकिन यहाँ पर जो प्राइमरली साइंटिफिक स्टडी होती है वो सिस्मिक वेव को लेकर के होती है। अब जरा हम लोग अगर थोड़ा सा डिटेल के बारे में देखें, आर्टिफिशियल सोर्स को ही लेकर के अगर आगे बढ़ा जाए तो हम लोग जरा बात करते हैं सबसे पहले आर्टिफिशियल सोर्स के लेकर के। This is artificial source, artificial sources. चीज़ें समझ में आ रही होंगी, लास्ट क्लास में भी सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। देखिए जहाँ पर चीज़ें ना समझ में आया करें, चूँकि हम लोग ये सेशन, ये जो क्लास लेकर के चल रहे हैं 2024 वाला, अच्छा खासा टाइम है, डिटेल डिस्कशन करेंगे, सारी चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे, प्रैक्टिस भी करेंगे। मतलब यहाँ पर सारी चीज़ें कंप्लीट करनी है। आपको एक कॉन्फिडेंस सिर्फ और सिर्फ कंसेप्ट में नहीं, अंडरस्टैंडिंग में नहीं, बल्कि उसको एक्सप्रेस करने में भी होना चाहिए। तो इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है आंसर राइटिंग, ये सब इंपॉर्टेंट है। तो आंसर राइटिंग के लिए तो सेशन अभी आपको पता चल ही जाएगा, मोस्ट प्रोबेबली आज ही आप लोग को आंसर राइटिंग के जो सेशन है उसकी डिटेल भी बता दी जाएगी क्या चीज़ है। बट ध्यान रखिएगा, answer writing is equally very very important. Artificial source के बारे में जरा बात करते हैं। आर्टिफिशियल सोर्स में जब हम लोग आते हैं तो यहाँ पर प्राइमरली तीन चीज़ों का फंक्शन हमें देखने को मिलता है, जैसे डेंसिटी, प्रेशर और टेम्परेचर। सबसे पहले हम लोग जरा डेंसिटी के बारे में बात कर लेते हैं। अब यहाँ पर जो डेंसिटी का डिफरेंशिएशन या फिर बात किया जाए अगर कि डेंसिटी का जो एनालिसिस किया गया है, अलग-अलग तरीके से किया गया है। एक तो किया गया है जो सैटेलाइट के फॉर्मेट में किया गया है, और दूसरा खुद की कैलकुलेशन के बेसिस पर। खुद की कैलकुलेशन के बेसिस पर जैसे जो हमारे साइंटिस्ट या ज्योग्राफर लोग हैं उन्होंने अपनी कुछ कैलकुलेशंस वगैरह की थी, और दूसरा होता है जो सैटेलाइट के माध्यम से किया जाता है। इस कैलकुलेशन और इस सैटेलाइट के माध्यम से हमें कुछ यहाँ पर डेवलपमेंट्स देखने को मिले। इस डेवलपमेंट में ये बोला गया कि जो सबसे बाहरी सरफेस है हमारे अर्थ का, जो सबसे आउटर मोस्ट लेयर है, जिसको हम लोग बोल सकते हैं this is outer thinner layer, जो हमारी ये आउटर थिनर लेयर है, ये इसकी जो डेंसिटी है वो काफ़ी कम है। मतलब इसकी डेंसिटी कुछ 3 टू 3.5 के आसपास में बोली गई है। बहुत ही कम डेंसिटी इसकी मेज़र की गई है, बहुत ही कम डेंसिटी इसकी पाई गई है। और ये जो पाया जाता है वो कुछ एक डेढ़ किलोमीटर तक के एरिया को बोला गया है, मतलब 1 टू 1.5 किलोमीटर तक के एरिया में ये बोला गया है कि जो सबसे आउटर मोस्ट लेयर है ये हमें देखने को मिलती है। एक बार मैं क्विकली लिख देता हूँ, 1 टू 1.5 किलोमीटर के एरिया में ये चीज़ एस्टिमेट की गई है। This is estimation. और यहाँ पर जो डेंसिटी पाई गई है वो डेंसिटी पाई गई है 3 से 3.5 के आसपास में इसकी डेंसिटी होगी। जब मैं डेंसिटी का मतलब बोलूँ तो डेंसिटी को आप लोग समझिएगा ग्राम पर सेंटीमीटर मतलब क्यूब, ठीक है, ये आप लोग समझिएगा ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ये हो गया डेंसिटी। एक्चुअल में डेंसिटी होती क्या है, डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, सो डेंसिटी का मतलब होता है मास अपॉन वॉल्यूम, और अगर हम लोग मास ग्राम में ले रहे हैं, वॉल्यूम सेंटीमीटर में ले रहे हैं, तो obviously it would be, the unit would be gram पर सेंटीमीटर क्यूब। ये बात तो आप लोगों को समझ में आ रही होगी, ये जरा फार्मूला ध्यान रखिएगा, C sat is equally important. तो सबसे जो बाहरी लेयर है, सबसे जो आउटर थिनर लेयर है, उसको हम लोगों ने बोला कि हाँ इसकी जो हमें डेंसिटी देखने को मिल रही है तीन साढ़े तीन के आसपास में हमें देखने को मिल रही है। और जो सबसे मतलब एवरेज डेंसिटी जो नापी गई है हमारे अर्थ की, वो साढ़े पाँच के आसपास में मानी गई है। तो दिस इज एवरेज डेंसिटी। अगर हम एवरेज पूरे अर्थ के डेंसिटी को अगर देखें, जो कि, अ, चौंसठ सौ किलोमीटर के आसपास में हम लोग रेडियस इसकी मानते हैं, इसकी पाँच साढ़े पाँच के आसपास में ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब ये माना गया है। कुछ लोगों ने कैलकुलेशन भी की हुई है, और कैलकुलेशन में सबसे पहले हमारे एक साहब आते हैं जिनका नाम है कैवेंडिश। एक साहब हैं जिनका नाम है कैवेंडिश। कैवेंडिश ने अपनी कैलकुलेशन की थी और उस कैलकुलेशन के हिसाब से इन्होंने, इन्होंने जो अर्थ का डेंसिटी बताया है वो एवरेज डेंसिटी 5.48 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब बताया। और इन्होंने यहाँ पर बेसिस लिया था न्यूटन की जो ग्रेविटेशनल फोर्स है, this is Newton's gravitational law, gravitational law को लेकर के यहाँ पर अपना कैलकुलेशन किया था। इसी तरीके से हमारे पास एक और साहब आते हैं जिनका नाम है पॉइंटिंग। अब ये जो हमारे पॉइंटिंग साहब हैं, इन्होंने अपनी जब कैलकुलेशन की तो इस कैलकुलेशन में इनकी वैल्यू निकल करके आती है 5.49 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। मोर और लेस सेम सेम सी ही थी, ज़्यादा कोई खास थी नहीं। लेकिन ये सब जो थ्योरीज हैं वो अर्ली 1800 की है, मतलब शुरुआती दौर की है, 1800 के आसपास में, मतलब एक तो 1878 में और दूसरी 1798 में की गई थी, मतलब अर्ली टाइम्स की थी। 1900 के आसपास, 1950 के आसपास, या फिर बोल सकते हैं कि मॉडर्न टाइम में, मॉडर्न टाइम में ये जो कैलकुलेशन की गई वो सैटेलाइट के माध्यम से की गई। सैटेलाइट के माध्यम से जब कैलकुलेशन की गई है और चीज़ों को देखा गया है तो ये बात यहाँ से समझ में आती है कि जो एवरेज डेंसिटी ऑफ अर्थ है, यानी कि जो एवरेज डेंसिटी ऑफ अर्थ है, ऑफ अर्थ है, ये कुछ साढ़े पाँच के आसपास ही हमें देखने को मिलती है। और एग्जैक्ट पॉइंट में 5.517 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब एक्चुअल में बोला गया है। और वही अगर सरफेशियल के बारे में बात करें, जो हमारा अर्थ के सरफेस है, अर्थ का जो सरफेस है यानी कि जो सबसे आउटर मोस्ट लेयर है, यहाँ की डेंसिटी के बारे में बात किया जाए तो ये 2.62 लेकर के 3.3 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब मापी गई है। ये जो बोला गया है वो कहीं ना कहीं एक कैलकुलेशन है, सैटेलाइट के बेसिस पर किया गया, ऑब्जर्वेशन के बेसिस पर किया गया है। लेकिन इसमें जो मेन समझने वाली बात है वो है इसका कोर। तो जो अर्थ का कोर है, अर्थ का जो कोर है, इसकी एवरेज डेंसिटी पाई गई है लगभग लगभग 11 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। सवाल ये उठता है कि आखिर में अर्थ का कोर में ऐसा क्या चीज़ है जो कि इतना ज़्यादा डेंस है, इतनी ज़्यादा डेंसिटी लेकर के रखा हुआ है। तो यहाँ से कंक्लूजन तो एक ये निकाल सकते हैं कि जो कोर की डेंसिटी है, जो कोर की डेंसिटी है, दिस इज, कोर की density is highest, highest among, Other layers of the earth, other layers of the earth, बाकी के जो अर्थ के लेयर्स हैं उनसे ये डेंसिटी सबसे ज़्यादा हाईएस्ट पाई गई है। ये तो हो गया जो डेंसिटी का ऑब्जर्वेशन था। डेंसिटी का ऑब्जर्वेशन एक कैलकुलेशन और दूसरा सैटेलाइट के माध्यम से निकाला गया है, तो दो तरीके हैं। दूसरा जो आर्टिफिशियल सोर्स में हमें देखा गया है वो है प्रेशर को लेकर के। जब प्रेशर के बारे में हम लोग यहाँ पर देखते हैं तो प्रेशर में यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जो हमें ध्यान से समझ लेनी चाहिए। This is pressure. सबसे पहले आप समझ लेते हैं कि आखिर में प्रेशर का मतलब क्या होता है। थोड़ा सा यहाँ पर साइंस समझते रहेंगे तो आपको चीज़ें और बेहतर तरीके से समझ में भी आएंगी, क्योंकि geography is overall, मतलब अगर देखेंगे तो this is actually the technical, technical part है, या टेक्निकल geography है। प्रेशर का मतलब क्या होता है? प्रेशर का मतलब होता है P is equals to F upon A. F upon A ये फॉर्मूला होता है, जहाँ पर P का मतलब होता है pressure, this is pressure, F का मतलब होता है फोर्स अप्लाइड, जो फोर्स लगाया गया है, और A का मतलब होता है एरिया, एरिया जिस पर फोर्स अप्लाई किया गया है। अब जरा समझिएगा, मान लेते हैं कि किसी एक रेक्टेंगुलर सरफेस पर, या मान लेते हैं कि एक लीनियर सरफेस है और इस पर फोर्स लगाया जा रहा है। ये मान लेते हैं कि पूरा का पूरा, चलिए ठीक है, एक मैं डब्बा ही बना दे रहा हूँ। ये मान लेते हैं कि एक डब्बा है और यहाँ पर फोर्स लगाया जा रहा है। तो जब यहाँ पर फोर्स एग्जर्ट किया जाएगा तो ये पूरे डब्बे पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। लेकिन वही अगर मान लेते हैं कि कोई एक जस्ट एक पॉइंट है, उस पॉइंट पर हम लोग फोर्स लगा रहे हैं, जैसे कील मारते होंगे आप लोग, तो कील जब मारते हैं, या ऐसे समझिए ज़्यादा बेटर तरीके से समझ में आ जाएगा। मान लेते हैं कि यह हमारी वॉल है, ठीक है, यह हमारी दीवार है, यह हमारी वॉल है। अब आप एक काम करिए, एक हथौड़ा लेकर के आइए। हथौड़ा कुछ इस तरीके से होता है ना, ये हमारा हथौड़ा हो गया, इस तरीके से हथौड़ा हो गया, हैमर जिसको अंग्रेजी में बोल देते हैं, तो ये हमारा हो गया हथौड़ा। अब एक काम करिए, हथौड़े से इस दीवार को मारिए। इस दीवार पर क्या छेद होगा क्या? ऑब्वियसली नहीं। क्यों? क्योंकि अब ये पूरा का पूरा हथौड़ा का जो सरफेस है, ये पूरा का पूरा जो सरफेस एरिया है, जो यहाँ पर मैं कलर कर रहा हूँ, ये पूरा सरफेस एरिया कवर कर रहा है। अब सरफेस एरिया अपने आप में देखेंगे तो this is pi R square अपने आप में रिलेटिवली काफ़ी ज़्यादा होगी, मान लेते हैं ज़्यादा है, सपोज मान लेते हैं, अभी कंपेयर करूंगा तब ना ज़्यादा और कम होगा, ठीक है, ये केस वन हो जाता है। अब एक काम करिए, इसी वॉल पर एक छोटी सी कील लगा दीजिए। कील इस तरीके से होती है ना, कील इस तरीके से लगा दीजिए। अब फिर इस पर हैमर मारना शुरू करिए। अब बताइए कि जो एरिया होगा वो काफ़ी कम हो गया, क्योंकि जो कील की निडल है, सबसे पीछे वाला जो पोर्शन है वो बहुत पतला होता है। तो जब पतला रहेगा, इक्वल फोर्स आपने लगाया, अभी भी हथौड़ा मार रहे हैं लेकिन फोर्स लगा तो रहे हैं, लेकिन एरिया भी काफ़ी ज़्यादा है, पाई आर स्क्वायर रिलेटिवली ज़्यादा एरिया है, तो उतना ज़्यादा यहाँ पर प्रेशर नहीं अप्लाई हो पा रहा होगा, प्रेशर रिलेटिवली कम होगा क्योंकि एरिया काफ़ी ज़्यादा है। वहीं दूसरी ओर अगर हम लोग बात करें कि हम लोगों ने देखा कि जब हम कील मार रहे हैं तो एरिया काफ़ी कम हो गया, तो जब एरिया काफ़ी कम हो जाएगा तो फोर्स ऑटोमेटिकली, मतलब फोर्स तो हम उतना ही लगा रहे हैं लेकिन प्रेशर ऑटोमेटिकली बहुत ज़्यादा हो जाएगा।
तो कहीं ना कहीं pressure is actually the function of force as well as the area. Area पर भी काफ़ी मैटर करता है कि फोर्स कितनी मतलब लगने वाली है, फोर्स पर काफ़ी कुछ मैटर कर जाएगा। तो एक बात तो यहाँ से समझ में आ गई कि हाँ ठीक है, प्रेशर का मतलब क्या चीज़ होता है, प्रेशर को आपने समझ लिया कि टेक्निकलिटी क्या होगी, ठीक है, ये टेक्निकलिटी क्लियर है, प्रेशर की टेक्निकलिटी। अब जरा समझते हैं, अब हमारा मान लेते हैं कि अर्थ है, ये मान लेते हैं कि हमारा अर्थ है। अब इस अर्थ के चारों ओर में जरा देखिएगा, क्या इस अर्थ के चारों ओर में इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है? सपोज मान लेते हैं, चलिए इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है फॉर now, अभी के लिए। अब यहाँ पर देखिए तीन पॉइंट मैं बना रहा हूँ, एक पॉइंट मैं ले ले रहा हूँ, एक पॉइंट यहाँ पर मैं ए ले ले रहा हूँ, एक पॉइंट मैं ले ले रहा हूँ बी और एक पॉइंट मैं ले ले रहा हूँ सी। यह अर्थ के सरफेस पे नहीं है, यह हम लोग अंदर की ओर में घुसते आ रहे हैं, ये हम लोग अंदर की ओर में जा रहे हैं, this is inside of the earth, ठीक है। ये मैं बोल सकता हूँ कि सी एक तरीके से सेंट्रल पार्ट है और एक तरीके से सरफेशियल पार्ट है, ठीक है। अब जरा देखिएगा, क्या इसको मैं इस तरीके से बना लूँ? मान लेते हैं कि ये एक छोटा सा इस तरीके से एक रेक्टेंगुलर बेसिस पर मैं बना लेता हूँ। मान लेते हैं कि ये हमारा इस तरीके का एक सरफेस हो गया, मतलब हम लोग एक तरीके से अंदर की ओर में जाते आ रहे हैं। इतने हाइट पर हमारा ए पॉइंट है, फिर उसके बाद से हमारा बी पॉइंट है और फिर हमारा उसके बाद से सी पॉइंट आ जा रहा है। तीन पॉइंट मैंने यहाँ पर बना लिए हैं, क्लियर। ये पॉइंट हमारा यहाँ पर ए वाला पॉइंट है, ये वाला पॉइंट यहाँ पर बी वाला पॉइंट है और ये वाला पॉइंट हमारा सी है। अंदर की ओर में हम लोग जा रहे हैं, इसके बारे में तो ऑलरेडी हम लोगों ने बात ही कर लिया है। अब जरा देखिएगा, मान लेते हैं ए का मास एम वन है, बी का मास एम टू है और सी का मास मान लेते हैं कि एम थ्री है, ठीक है। नॉर्मल फोर्स लग रही होगी ए पर, मान लेते हैं कि ऊपर इसके छोटा सा एक सरफेस और है, एक्स्ट्रा सरफेस है, मान लेते हैं कि एक्स्ट्रा सरफेस है और इसका जो मास है वो एम जीरो है। अब जरा आप लोग ये बताइए कि इस सरफेस के इस लेवल पर, जब मैं इस लेवल पर बात करूं तो इस लेवल पर कितना ज़्यादा फोर्स लगा। अगर यहाँ पर बात करते हैं, this is suppose F one, ये मान लेते हैं कि एफ वन फोर्स लग रहा है, तो एफ वन फोर्स कितना लगा, एम जीरो का जो वेट होगा M zero G plus M one का जो वेट होगा एम वन जी, इतना फोर्स लगा। प्रेशर कितना हो गया, एफ वन अपॉन एरिया हो जाएगा। मान लेते हैं एरिया सेम है, ए ही है सबके लिए, तो एफ वन कितना हो गया, M zero G plus M one G. अब जरा बी लेयर पे आ जाइए। बी लेयर पे जब हम लोग आते हैं, यहाँ पर मान लेते हैं कि एफ टू फोर्स लग रहा है, एफ टू फोर्स कितना हो गया, एम जीरो जी वो तो लग ही रहा है, एम वन जी ये तो लग ही रहा है, प्लस साथ में एम टू जी भी एक्स्ट्रा लग गया। यानी कि जो प्रेशर होगा वो एक तरीके से एफ वन के साथ साथ एम टू जी एक्स्ट्रा लग रहा है और अपॉन एरिया हो गया। क्या ये बात समझ में आ रही है कि जो प्रेशर नंबर वन होगा ये रिलेटिवली कम होगा as compare to pressure number two, क्योंकि फोर्स ज़्यादा है। जब हम सी लेयर पे आते हैं तो यहाँ पर अगर देखेंगे तो यहाँ पर एफ थ्री हो गया। एफ थ्री क्या होगा, एफ थ्री होगा आपका एफ टू प्लस साथ ही साथ में हमारा एम थ्री जी, यानी कि जो प्रेशर थ्री होगा ये F two plus M three G divided by A.
इन तीनों में अगर हम लोग बात करें तो जो हमारा प्रेशर नंबर थ्री है, this would be more than pressure number two, this would be more than pressure number one. ये तीन चीज़ें हैं। इसको बोलते हैं कि हमारा जो सुपर इम्पोज्ड सरफेस होगा उस कारण से हमारा लगातार प्रेशर बढ़ते आ रहा है और इस प्रेशर बढ़ने के कारण से अंदर की जो डेंसिटी होगी वो भी चेंज हो रही होगी। अब प्रेशर बढ़ते आ रहा है तो प्रेशर बढ़ने के कारण से ऐसा बोला गया कि प्रेशर बढ़ने के कारण से there is a possibility that कि डेंसिटी भी लगातार बढ़ती जा रही होगी। ऐसा बोला गया कि pressure is directly proportional to density, density. लेकिन फिर कुछ लोगों ने सवाल खड़ा कर दिया, कुछ लोगों ने यह सवाल खड़ा कर दिया कि जब हम प्रेशर लगाते आते हैं तो हर एक बॉडी की अपनी एक क्षमता होती है। जैसे मान लेते हैं कि अगर कोई भी एक बॉडी ले लीजिए आप, कोई भी एक चीज़ ले लीजिए, इस पर आप लगातार फोर्स लगाते जा रहे हैं, क्या ये फोर्स लगाते लगाते एक समय के बाद में ऐसा होगा कि ये टूट जाएगा? टूट जाएगा ना, सबकी अपनी एक क्षमता होती है। तो ऐसा कहा गया कि जब हम यहाँ पर प्रेशर लगातार बिल्डअप करते जा रहे हैं तो प्रेशर बिल्डअप करने के कारण से यहाँ पर जो भी रॉक होगी, क्योंकि जो हमारा अर्थ का इंटीरियर वो भी एक्चुअली क्या है, एक तरीके के रॉक है। तो ये जो रॉक है जब लगातार प्रेशर होते जाएगा तो एक समय के बाद में ये टूट जाएगा, यानी कि ये ब्रेक कर जाएगा। और इनफैक्ट ये ब्रेक होने के बाद में एक समय के बाद में तो चूर चूर हो जाएगा, एकदम शैटर कर जाएगा, एकदम पिघल मतलब शैटर हो जाएगी। तो कहीं ना कहीं ये जो लगातार प्रेशर वाली जो बात थी, केवल और केवल प्रेशर लगाने के कारण से चीज़ें जो होती हैं वो सॉर्ट आउट हो जाएंगी, या फिर जो हमारे अंदर का जो मटेरियल है वो पिघल जाएगा, या फिर हमारे अंदर का जो, अम, डेंसिटी है वो चेंज होगा, ऐसा कहा नहीं गया। लेकिन एक बात यहाँ से ये समझ गई कि हाईएस्ट डेंसिटी जो होगी वो कोर की होगी और यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर लग रहा होगा, ये बात तो समझ में आ रही है। लेकिन क्या उसकी क्षमता उतनी है जिसके कारण से वो उतना झेल पा रहा है, इस बात को लेकर के सवाल उठने शुरू हो गए थे। और ये सवाल उठते उठते कहीं ना कहीं यहाँ से एक बात ये समझ में आ गई कि जो अर्थ के अंडर में सबसे इंटीरियर में यानी सी पॉइंट पर जो भी मटेरियल होगा, सी पॉइंट पर जो भी मटेरियल होगा वो अपने आप में हाईएस्ट डेंसिटी का मटेरियल होगा। सी पॉइंट पर हाईएस्ट डेंसिटी मतलब बहुत ही ज़्यादा डेंसिटी का मटेरियल होगा। और यहाँ पर ये बात मानी गई, मतलब खोज किया गया तो डेंसिटी ये मानी गई कि यहाँ पर जो डेंसिटी है वो हाईएस्ट है। और इस हाईएस्ट में, हाईएस्ट होने के पीछे कारण ये है कि यहाँ पर आयरन और निकिल इन दोनों की प्रेजेंस पाई गई और इसकी जो डेंसिटी है वो कुछ ग्यारह से तेरह के बीच में पाई गई है, इलेवन टू थर्टीन के आसपास इसकी डेंसिटी पाई गई है। तो ऐसा मान लिया गया कि yes, because of the pressure you would say कि, अ, मतलब कई सारे रीज़न में एक रीज़न ये भी है कि जो प्रेशर है उस कारण से यहाँ पर मटेरियल जो है वो काफ़ी ज़्यादा डेंस है। और डेंसिटी ऐसा नहीं है कि प्रेशर है इस वजह से डेंस है, डेंस है इसलिए उतना प्रेशर वो झेल पा रहा है। शुरुआत में जो सरफेशियल एरियाज हैं, इन सरफेशियल एरियाज पर कुछ डिफरेंट टाइप का मटेरियल है, ऊपर जो है वो डिफरेंट मटेरियल है, और नीचे जब हम आते हैं तो नीचे आने के बाद में डिफरेंट मटेरियल आता है, यानी कि इंटर, इंटीरियर में जब हम लोग आते हैं तो यहाँ पर हमारा और भी अलग तरीके का डिफरेंट मटेरियल आ जाता है।
और ये जो डिफरेंट मटेरियल है वो एक्चुअल में हाईएस्ट डेंसिटी मटेरियल है, और ये हाईएस्ट डेंसिटी मटेरियल होने के कारण से ही हाईएस्ट डेंसिटी है, इस वजह से it can, it can sustain the highest pressure या सस्टेन हाईएस्ट प्रेशर। जो ये हाईएस्ट प्रेशर है वो इसी वजह से सस्टेन कर पा रहा है क्योंकि यहाँ पर इसकी डेंसिटी उतनी ज़्यादा है। तो डेंसिटी है इस वजह से प्रेशर सस्टेन कर रहा है, ऐसा नहीं है कि प्रेशर है इस वजह से डेंसिटी उतनी हो गई है। This is not the vice versa thing. दूसरा जो यहाँ पर हमें कंटेंट या फिर कह सकते हैं कि दूसरा जो यहाँ पर रीज़न हमें देखने को मिलता है वो है टेम्परेचर को लेकर के। अब जरा टेम्परेचर के बारे में भी बात कर लेते हैं। जब टेम्परेचर के बारे में यहाँ पर बातें की गई तो यहाँ से एक बात तो क्लियर हो जाती है कि जो हमारे पास में अभी हम लोगों ने बनाया था ना, इस तरीके से इंटीरियर के बारे में बना रखा था, यहाँ पर A point, B point, C point थे, तो यहाँ पर मान लेते हैं this is suppose A point, this is suppose B point, और फिर इसके बाद से हमारा सी पॉइंट आ जाएगा। ये ए पॉइंट हो गया, ये बी पॉइंट हो गया और ये सी पॉइंट हो गया। लेकिन मैं यहाँ पर जरा इसी को दो तरीके से बना रहा हूँ, उसके पीछे कारण है, क्या कारण है उसको अभी थोड़ी देर में आप लोग समझ जाएंगे। So this is actually the copy. अब यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर लेता हूँ समझने के लिए, एक सेकेंड, यस। अब यहाँ पर ये दो स्ट्रक्चर हो गए हैं। ऐसा कहा गया कि हमें दो तरीके का टेम्परेचर डिफरेंस देखने को मिल रहा है, ऐसा कहा गया। इनफैक्ट जब हम लोग अंदर की ओर में जाते हैं, अंदर की ओर में जाने पर दो से तीन डिग्री सेंटीग्रेड का हमें डिफरेंस देखने को मिला। दो से तीन डिग्री सेंटीग्रेड का डिफरेंस हंड्रेड मीटर अंदर जाने पर ही मिल गया, हंड्रेड मीटर अंदर जाने पे। यानी कि जब हम लोग थाउजेंड मीटर जाएंगे तो कुछ बीस तीस डिग्री का अंतर आ जाएगा, और जब पूरा अंदर चले जाएंगे तो हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड का भी अंतर हमें देखने को मिल सकता है। लेकिन ऐसा हर जगह नहीं मिला, कुछ जगह पर मिला। जैसे अमेरिका में एक जगह है और वहाँ पर जब हम लोगों ने देखा तो तैंतालीस किलोमीटर ही केवल सरफेस के अंदर में गए थे। तो यूएसए में एक जगह है जहाँ पर तैंतालीस किलोमीटर अंदर जाने के बाद में हमें थाउजेंड डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर डिफरेंस देखने को मिला। और वहीं दूसरी ओर एक और एरिया है जहां पर हम लोगों ने केवल और केवल चालीस किलोमीटर ही किया, मतलब चालीस किलोमीटर के आसपास में गए और वहां पर पाँच सौ डिग्री सेंटीग्रेड का हमें डिफरेंस देखने को मिला। तो एक बात तो बड़ी क्लियर है कि चालीस, चालीस बोलिए, तैंतालीस बोलिए, मोरलेस ठीक एक ही जैसा है, ठीक है। तो एक जगह पर हज़ार डिग्री है, दूसरी जगह पर सिर्फ पाँच सौ डिग्री है, ऐसा है क्यों? तो यहाँ से फिर फाइनली कंक्लूजन ये निकाला गया कि एक्चुअल में there are two type of surface. एक सरफेस है जो टेक्टोनिकली एक्टिव सरफेस है, this is tectonically active surface, और दूसरा सरफेस है जो टेक्टोनिकली इनएक्टिव है, टेक्टोनिकली इनएक्टिव, इनएक्टिव बोलिए या फिर लेस एक्टिव बोलिए। तो जो इनएक्टिव है या फिर जो लेस एक्टिव है, यहाँ पर हमें टेम्परेचर डिफरेंस उतना नहीं देखने को मिला, टेम्परेचर डिफरेंस यहाँ पर हमें लो देखने को मिला। और वहीं दूसरी ओर जो टेक्टोनिकली एक्टिव है, यहाँ पर हमें टेम्परेचर डिफरेंस काफ़ी हाई देखने को मिल रहा है। इसके पीछे का जो कारण है वो आपको आगे समझ में भी आएगा। मैं ऐसा मान के चल रहा हूँ कि अभी आप लोग बिगिनर हैं, इस वजह से मैं यहाँ पर एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। अदरवाइज जो लोग जानते होंगे, पढ़ रखे होंगे, उनको समझ में आ रहा होगा कि इसके पीछे का रीज़न क्या है? तो एक बात यहाँ से क्लियर हो गई कि जो टेम्परेचर है this would not be same, हर जगह पर सेम नहीं रहेगा बल्कि अलग-अलग रहेगा। फिर इसके बाद से ये कहा गया कि जो हमारा टॉप सरफेस है, टॉप सरफेस का मतलब जो हमारा अपर मोस्ट पार्ट है, जो हमारा अपर मोस्ट पार्ट है, इस अपर मोस्ट पार्ट पर एक्चुअली रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। और ये जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, अब जरा रेडियो एक्टिव एलिमेंट के बारे में समझ लीजिए तो आपको ज़्यादा बेटर समझ में आएगा। क्योंकि ये जो टॉप सरफेस है यहाँ पर हमारा टेम्परेचर बहुत तेज़ी से इंक्रीज करता है, टेम्परेचर जो डिफरेंस होता है वो काफ़ी मतलब हाई देखने को मिलता है, बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। ऐसा कारण क्या है जरा समझिएगा रेडियो एक्टिव एलिमेंट के बारे में। रेडियो एक्टिव एलिमेंट क्या चीज़ है? रेडियो एक्टिव एलिमेंट में जब हम लोग देखते हैं तो सपोज मान लेते हैं कि कोई भी एलिमेंट हो सकता है, थोरियम हो सकता है, यूरेनियम हो सकता है, ठीक है, कई सारे होते हैं। तो हमारे पास में मान लेते हैं सपोज एक एलिमेंट मैं थोरियम ही ले ले रहा हूँ। चलिए, जब हम थोरियम को लेते हैं या फिर हाइड्रोजन के ही कई सारे होते हैं, ठीक है, तो हम लोग मान लेते हैं कोई एक एलिमेंट है एक्स वाई जेड मैंने ले लिया, एक्स एलिमेंट मैंने ले लिया। ये एक्स एलिमेंट जब अल्टीमेटली ये जब रेडियो एक्टिवली एक्टिव होता है, जब एक्टिव होता है तो ये अपने एनर्जी को मतलब, अ, ट्रांसफ़र करते रहता है। ट्रांसफ़र मतलब कि एनर्जी रेडिएशन के फॉर्मेट में निकलती रहती है। ऐसा इसलिए क्योंकि ये अपने आप को डिसइंटीग्रेट करते रहता है। डिसइंटीग्रेशन का मतलब होता है कि एक तरीके से अपने आप को, अ, ख़त्म करते रहता है, डिसइंटीग्रेशन होते रहती है। और इसी कारण से एक टेक्निकल टर्म होता है इसका हाफ लाइफ, कि ख़त्म होते होते एक समय के बाद में ये अपने आप को आधा कर लेता है, तो हाफ कर लेता है। सो डिसइंटीग्रेशन के समय ऑब्वियसली यहाँ पर बॉन्ड की ब्रेकिंग हो रही है, एनर्जी यहाँ पर निकल रही होगी, तो यहाँ पर एनर्जी है वो रिलीज होती रहती है। अब एनर्जी रिलीज होगी तो कहीं ना कहीं दूसरे फॉर्मेट में कन्वर्ट होगी। ये एक बात ध्यान रखिएगा, एनर्जी कभी डिस्ट्रॉय नहीं होती है, एक फॉर्मेट से दूसरे फॉर्मेट में कन्वर्ट होती रहती है। तो यहाँ पर एनर्जी रिलीज होती है, एनर्जी रिलीज होती है तो ये एनर्जी एक्चुअली अल्टीमेटली जा करके हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है, और ये हीट एनर्जी फिर टेम्परेचर इंक्रीज कर देता है। टेम्परेचर इंक्रीज हमें यहाँ पर देखने को मिल जाती है। और इसी कारण से जो अपर मोस्ट सरफेस है यहाँ पर हमें टेम्परेचर डिफरेंस काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाता है। इनफैक्ट डेटा के फॉर्मेट में ही अगर बात किया जाए, जो टॉप का सरफेस होता है, इस टॉप के सरफेस को हम लोग एस्थेनोस्फीयर बोलते हैं। दिस इज एस्थेनोस्फीयर होती है, मतलब क्रस्ट के जस्ट नीचे अगर बात करेंगे, ये मान लेते हैं कि सबसे ऊपर की जो लेयर है उसको हम लोग क्रस्ट बोलते हैं, तो क्रस्ट के नीचे जस्ट अगर हम लोग आएँ तो एस्थेनोस्फीयर होती है, और यहाँ पे टेम्परेचर कुछ 1100 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास हमें देखने को मिलता है। कारण उसका क्या है? Against the same radioactive elements की प्रेजेंस होना, रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स की प्रेजेंस होना यहाँ पर।
वही अगर हम लोग नीचे आते हैं और थोड़ा सा मतलब नीचे मेंटल की ओर में आते हैं, 400 से 700 किलोमीटर और अंदर के आर में आते हैं, यहाँ पर मैं बोलता रहा हूँ कि this is suppose the mantle thing. जब हम लोग यहाँ आते हैं तो यहाँ पर टेम्परेचर कुछ 1500 डिग्री से 1900 डिग्री के आसपास हमें देखने को मिलता है। अब देखिए ये हमारा सिर्फ और सिर्फ 100 किलोमीटर है, एस्थेनोस्फीयर जो हम लोग आए हैं ये हमारा कुल 100 किलोमीटर के आसपास ही सिर्फ हुआ। और जब हम लोग इसके बारे में बात करते हैं, this is actually 700 kilometre के आसपास का एरिया हो गया, 700 से 1000 किलोमीटर के आसपास का एरिया बन रहा है ये। और यहाँ पर टेम्परेचर सिर्फ 400 डिग्री के आसपास में इंक्रीज हुआ है, जो कि एक नॉर्मल है। और वही अगर हम लोग और थोड़ा सा अंदर की ओर में आते हैं, मतलब लोवेस्ट मेंटल की ओर में आते हैं, तो यहाँ पर हमारा टेम्परेचर 2900 टू 3700 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास में हमें देखने को मिलता है। और वही जब हम लोग कोर के आसपास में आते हैं, मान लेते हैं कि जो कोर एरिया है ये लोवेस्ट मेंटल बोल सकते हैं, लोअर मेंटल, ठीक है, दिस इज़ लोअर मेंटल। और वही जब नीचे की ओर में आ जाते हैं तो यहाँ पर हमारा टेम्परेचर 4300 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास में देखने को मिल जाता है, काफ़ी अंदर आने के बाद में। तो मेन जो रीज़न यहाँ पर समझ में आ रहा है, सबसे सरफेस पर रेडियो एक्टिव एलिमेंट की प्रेजेंस होती है और नीचे आने पर यहाँ पर अब ये मॉल्टन एलिमेंट्स होते हैं, these are molten elements, पिघले हुए होते हैं, मॉल्टन एलिमेंट्स होते हैं। इनफैक्ट ये लिक्विड फॉर्मेट में ही होते हैं। लेकिन जब हम लोग कोर के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर हाई प्रेशर भी लग रहा है, हाई प्रेशर भी होता है, प्लस साथ में हाई टेम्परेचर होता है, और यहाँ पर जो बॉडी हमें पाई जाती है वो सॉलिड हो जाती है, अपने आप को सॉलिडिफाई कर लेती है, सॉलिड में कन्वर्ट हो जाती है। इनफैक्ट जो टॉप के सरफेस होते हैं यहाँ पर, अब जरा समझिएगा, नीचे से ऑब्वियसली हाई टेम्परेचर है, इस हाई टेम्परेचर से ऑब्वियसली हमारा जो टेम्परेचर होगा वो हीट ट्रांसफ़र कर रहा होगा नीचे से ऊपर की ओर में। सीधी सी बात है, किसी भगोने को अगर आप गर्म करेंगे, नीचे से अगर उसको मान लेते हैं बेस गर्म है तो अपने बेस को धीरे धीरे ऊपर की ओर में भेजता जाएगा। जैसे छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं, मान लेते हैं चाय बना रहे हैं आप, फ्राइंग पैन रखे हुए हैं, अब मान लेते हैं ये आपका फ्राइंग पैन है और मुझे लगता है कि फ्राइंग पैन अगर ऐसा है आपके पास में तो इसका एक हत्था होता है, ठीक है, जो नॉर्मली टूट जाता है, इसके ऊपर में ऐसे हालांकि लगाए रहते हैं लेकिन वो टूट जाता है, मुझे लगता है हर घर में टूट जाता होगा, हमारे घर में भी टूट गया है, तो ऐसे कपड़ा से पकड़ना पड़ता है। तो जो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो बेसिकली हीट आ रही है, जो लौ आ रही है, वो तो इधर से आ रही है, थोड़ा लाल बना देते हैं तब दिखेगा, दिखेगा नहीं ऐसे। यहाँ पर मान लेते हैं कि ये आपने बर्नर ऑन करके रखा हुआ है, यहाँ से हीट जा रही है, तो हीट कायदे से इस सरफेस पर पहले गर्म हुआ, ये वाला सरफेस गर्म हुआ, छू करके देख लीजिएगा, मज़ा आ जाएगा। धीरे धीरे क्या होगा, ये आपका जो हीट है आसपास में फिर फैलने लगेगा, फिर आसपास में फैलने के बाद में ये इधर की ओर में आएगा। तो इस तरीके से हीट आपकी ट्रांसफ़र हो रही है, इसको बोलते हैं कंडक्शन प्रोसेस। कंडक्शन प्रोसेस हिंदी में इसको बोलते हैं चालन प्रक्रिया। दूसरी होती है इसमें पानी अगर भर देते हैं, यहाँ पर मान लेते हैं कि आपने इसमें पानी भर रखा है, ठीक है, पानी भर रखा है। अब ये हीट जो होती है वो पानी में ट्रांसफ़र होगी। जब हीट पानी में ट्रांसफ़र होती है तो उसको हम लोग बोलते हैं कन्वेक्शन प्रक्रिया। कन्वेक्शन हिंदी में इसको बोलते हैं संवहन।
और एक होती है जो हीटेड बॉडी अपने आप को खुद करती है, तो हीटेड बॉडी अपने आप को रेडिएट करती रहती है, और जो रेडिएशन होती है इसको हम लोग बोलते हैं तीसरी प्रोसेस, जिसे हम लोग बोलते हैं रेडिएशन। रेडिएशन यह हर एक बॉडी करती है, ठीक है। जैसे ये हमारी फ्राइंग पैन है, ये भी रेडिएट कर रही है, तो ये होती है विकिरण, विकिरण, ठीक है। तीन प्रोसेस होती हैं। अब यहाँ पर जो मेन फंडा है वो ये है कि नीचे का सरफेस अगर गर्म है, इतना ज़्यादा 4300 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास में है, ऊपर का सरफेस कम है, तो ऑब्वियसली हीट एक्सचेंज हो रहा होगा इनके बीच में, यहाँ पर हीट एक्सचेंज हो रही होगी। लेकिन ये हीट एक्सचेंज तब तक होगी ना, थर्मोडाइनमिक्स का एक प्रिंसिपल होता है, फिजिक्स में अगर आएंगे तो थर्मोडाइनमिक्स एक टॉपिक होती है। थर्मोडाइनमिक्स में एक बात बोली गई है, थर्मोडाइनामिक्स में एक बात बोली गई है कि हीट ट्रांसफ़र आपका तब तक होता रहेगा जब तक कि ट्रांस जब तक कि इक्वल टेम्परेचर ना हो जाए, इक्वल टेम्परेचर ना हो जाए। अब अर्थ को तो ठंडा हुए इतने साल हो चुके हैं, इतने ज़्यादा ईयर्स हो चुके हैं, लेकिन अभी भी जो टेम्परेचर डिफरेंस है वो बना हुआ है। आखिर ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि हमारा जो अर्थ के अंदर में Interior of the earth है वो सेम नहीं है, Interior of earth same नहीं है। अब जो ये Interior of earth है ये सेम नहीं है, इसका मतलब दो तरीके से सेम नहीं है। एक स्टेट को लेकर के, मतलब कुछ जो है वो सॉलिड है और कुछ जो है वो लिक्विड है, तो लिक्विड और सॉलिड दोनों की हीट एक्सचेंज प्रॉपर्टी अलग-अलग होती है। उसी तरीके से हमारे पास में अंदर की ओर में जो मटेरियल है, ये मटेरियल भी सेम नहीं होता है, सबकी डिफरेंट डेंसिटी मटेरियल है, डेंसिटी सबकी अलग-अलग है। तो डेंसिटी और स्टेट दोनों अलग-अलग होने के कारण से जो हीट का एक्सचेंज है वो उतना इफेक्टिव नहीं है। दूसरी चीज़, अगर मान लेते हैं हम सॉलिड बॉडी को लेकर के, अब सॉलिड बॉडी में जो हीट एक्सचेंज होती है, हीट एक्सचेंज कभी भी कंडक्शन प्रोसेस से नहीं हो सकती है, क्योंकि जो रॉक है, जो आप पहाड़ देखेंगे या फिर जितने भी हमारे रॉक मटेरियल्स होते हैं, they are poor conductor of heat, heat के पुअर कंडक्टर हैं, गर्म नहीं होते हैं, सीधी सी बात है, बहुत बहुत स्लो होगा हीट, मतलब अंदर में जो एक्सचेंज होगी वो बहुत स्लो होगी। तो यहाँ पर ये पुअर कंडक्टर है, this is poor conductor of heat. तो जब पुअर कंडक्टर ऑफ हीट है तो सीधी सी बात है इट विल टेक टाइम। मतलब एक छोटा सा एग्जाम्पल लिया गया आपकी किताब में कि अगर 100 मीटर थिक लावा को देखें तो 300 साल लग जाते हैं इसको ठंडा होने में और सॉलिडिफाई होने में। क्यों? क्योंकि सरफेस जो होती है वो रॉक की, मतलब कि अब ये सरफेस धीरे धीरे एक्सचेंज ऑफ हीट हो रही है। और वही अगर 400 किलोमीटर थिक लेयर देखें तो ये 5 बिलियन साल लग जाते हैं, मतलब इट विल टेक बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। वही जब हम लोग इंटीरियर में आते हैं, अंदर में आते हैं, जो लिक्विड मटेरियल है, इस लिक्विड मटेरियल में इतना ओपेक सिस्टम है, इतना ट्रांसपेरेंट सिस्टम है कि यहाँ पर जो हीट होती है वो धीरे-धीरे जा रही होती है। और तीसरी जो प्रॉपर्टी बोली गई है वो बोली गई है लिक्विड मटेरियल को ही लेकर के। दिस इज मोस्टली, मतलब जो हमारा सरफेस है वो मोस्टली लिक्विड मटेरियल में ही देखने को मिलता है। तो दो चीज़ें ध्यान रखना है कि जो अपर मोस्ट सरफेस है ये रेडियो एक्टिव मटेरियल यहाँ पर अवेलेबल होता है। जब हम लोग बीच में आते हैं तो सॉलिड होने के कारण हीट एक्सचेंज उतने अच्छे से नहीं हो पाते हैं, और फिर उसके बाद से जब इंटीरियर में आ जाते हैं तो वो ओपेक सिस्टम है, धीरे धीरे यहाँ पर हीट ट्रांसफर होते रहती है, बट जो हमारे सपोर्टिंग नेबरिंग एरियाज हैं they are not accepting those that heat. मतलब यहाँ पर तीन लेयर के बारे में हम लोगों ने बात किया कि जो हमारा ये फर्स्ट लेयर है, मान लेते हैं कि this is layer number one, first layer, ठीक है, इसको मैं लिख देता हूँ दिस इज फर्स्ट लेयर। फिर हमारे पास में ये मान लेते हैं कि सेकंड लेयर आ गई, और ये मान लेते हैं कि हमारी ये थर्ड लेयर आ गई। जो थर्ड लेयर है यहाँ पर हाई टेम्परेचर है, और हाई टेम्परेचर के कारण से इसका हीट एक्सचेंज होना चाहिए था, बट ये लिक्विड मटेरियल होने के कारण से उतना नहीं हो पा रहा है। और यहाँ पर ये जो सिस्टम है वो ओपेक सिस्टम बना हुआ है, ओपेक है, ट्रांसपेरेंट है। सेकेंड वाला जो लेयर है यहाँ पर ये सॉलिडिफाई होने के कारण से यहाँ पर पुअर कंडक्टर है, this is poor conductor of heat, poor conductor of heat, और इस वजह से इन दोनों के बीच में जो हीट एक्सचेंज होगी वो उतना इफेक्टिव नहीं हो पाएगी। जो टॉप मोस्ट लेयर आती है यहाँ पर रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स हैं, तो this is radioactive elements, और ये जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स है ये खुद ही अपने आप को काफ़ी ज़्यादा हीट करके रखे हुए हैं। क्यों? क्योंकि ये डिसइंटीग्रेशन होते आ रही है, डिसइंटीग्रेशन, क्षरण होते आ रहा है, हिंदी में इसको बोलते हैं क्षरण, और इस कारण से यहाँ पर अलग ही एनर्जी का रूप बना हुआ है। तो टेम्परेचर का इस वजह से हमें अलग-अलग फॉर्मेट देखने को मिल जाता है। और ये जो बातें बोली जा रही हैं ये सब आर्टिफिशियल थ्योरी में है, ये सब हम लोग जो डिस्कस कर रहे हैं दिस इज आर्टिफिशियल सोर्सेज। अब यहाँ पर एक और बात बोली गई है टेम्परेचर को लेकर के, बस एक बार सुन लीजिए, ज़्यादा कोई खास रिलेवेंट नहीं है, उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है। हमारे पास जो पृथ्वी है, या हमारा जो पृथ्वी का मान लेते हैं सरफेस है, इस सरफेस पर जो एनर्जी आ रही है ये एनर्जी दो तरीके से आ रही है। एक एनर्जी आ रही है हमारे सन से, ये हमारा सन है, यहाँ से शॉर्ट वेव रेडिएशंस ये रिसीव कर रहा है, तो यहाँ से ये एनर्जी आ रही है, ठीक है, this is short wave radiation, short wave radiations आ रही हैं। दूसरा, अर्थ के Interior में भी कई सारे फोर्सेस काम कर रहे हैं, मैं दूसरे पेन से लिख दे रहा हूँ ताकि और क्लैरिटी रहे। यहाँ पर कई सारे फोर्सेस काम कर रहे होते हैं। इन फोर्सेस में मेनली जो अर्थ के Interior में होते हैं उसको बोलते हैं एंडोजेनिक फोर्सेस। एंडोजेनिक फोर्सेस कई कारणों की वजह से होते हैं। बेसिकली आप इसको बोल सकते हैं कि एनर्जी एक्सचेंज का एक रीज़न है, एनर्जी एक्सचेंज हो रही है, उस कारण से कहीं ना कहीं फोर्सेस भी जनरेट हो रहे हैं। ये जो फोर्स होता है ये भी फोर्स कहीं ना कहीं एनर्जी प्रोवाइड कर रहा है, क्योंकि एनर्जी का सीधा फंडा क्या होता है, energy is equals to again force, ठीक है, फोर्स इनटू जो भी डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट होती है, ये होती है वर्क डन एक तरीके का बोल सकते हैं। तो ये हमारे पास में अगेन एनर्जी प्रोवाइड कर रहा है। तो दो तरीके से एनर्जी होती है, लेकिन जो एंडोजेनिक एनर्जी होती है this is only for the construction process, construction और डिस्ट्रक्शन प्रोसेस। ये क्या होती है कंस्ट्रक्शन और डिस्ट्रक्शन, ये हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे, प्लेट टेक्टोनिक की जब थ्योरी आएगी वहाँ पर हम लोग देख लेंगे। लेकिन जो हमारे पास में शॉर्ट वेव रेडिएशंस आ रही हैं इसके कारण से प्राइमरली होती है हीट जनरेशन, ये होती है हीट। जो अर्थ का सरफेस है वो इसी कारण से हीट होता है, या जितने भी हमारे ocean cycle, water cycle, nutrient cycle, जितने भी साइकिल है वो सब इसी हीट, सन की हीट को ही केवल और केवल अब्जॉर्ब करते हैं। सो ये मेन चीज़ थी जो आपको ध्यान रखनी थी। ये हम लोगों ने डिस्कशन किया जो हमारा आर्टिफिशियल थ्योरी है या आर्टिफिशियल सोर्सेज हैं। आर्टिफिशियल सोर्सेज के बाद में हमारे पास में कुछ थ्योरीज आ जाती हैं और कुछ हमारे पास में नेचुरल सोर्सेज होते हैं, और इनको हम लोग करेंगे अपने नेक्स्ट क्लास में। अब यहाँ पर थोड़ा सा बात सुन लीजिए, ये जो क्लास है अभी तक ये पब्लिक क्लास की गई थी और जितने भी geography optional की अब आगे क्लासेज होंगी, ध्यान से सुनिएगा, ये स्ट्रैटेजी वीडियो में भी बताया गया था। हालांकि geography की जितनी भी क्लासेज होंगी, geography फॉर 2024 के लिए जो जो भी क्लासेज होने वाली हैं, ये लाइव फॉर्मेट में ये फ्री रहेंगी। लाइव फॉर्मेट में सभी लोग इसको अटेंड कर सकते हैं। इन केस अगर यूट्यूब पर नहीं पब्लिक हो पाती है, मतलब यूट्यूब पर अगर, अ, लाइव वीडियो नहीं चल पाती है, ठीक है, जैसे आज, आज हुआ है, तो उसके लिए रिकॉर्डेड सेशन रहेगी और ये रिकॉर्डेड सेशन का आप लोगों को लिंक दे दिया जाएगा और ये प्रीमियर कर दिया जाएगा, प्रीमियर कर दिया जाएगा। आफ्टर द प्रीमियर और the live session, live session और जो प्रीमियर है होने के बाद में ये वीडियोज़ प्राइवेट रहेंगी और ये वीडियोज़ इनरोलमेंट बेस्ड है, जो कि आप लोगों को ऑलरेडी बताया जा चुका है कि इनरोलमेंट बेस्ड रहेगी। अब जैसे जो लोग बार बार मतलब सपोज रिवीजन करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, they want the material, they want the short notes, उनके लिए इनरोलमेंट करना पड़ जाएगा। जो लोग मतलब सेल्फ स्टडी भी कर सकते हैं और उनको जस्ट एक गाइडेंस के तौर पर चाहिए, वो लोग लाइव फॉर्मेट में अटेंड कर, मतलब, अ, क्लास को जो है अटेम्प्ट कर ली, देख लीजिएगा और यहाँ से अटेंड करने के बाद में आपको क्लैरिटी आ जाएगी। इनरोलमेंट की फ़ीस आप लोगों को पता है, इसकी जो डिटेल्ड वीडियो है वो सब अभी आप लोगों को दिखा दी जाएगी, how to take enrolment, how to go with the website, ये सारी चीज़ें अभी वीडियो के साथ में अटैच कर दी गई हैं। आप लोग इसको एक बार देख लीजिएगा और जो जो लोग भी, अ, मतलब करना चाहते होंगे वो लोग इसको इनरोल कर सकते हैं। इनरोलमेंट ओपन कर दी गई है, शेड्यूल आप लोगों को पता है और, अ, बाकी स्ट्रैटेजी वीडियो में भी आप लोग देख सकते हैं। स्ट्रैटेजी वीडियो में आप लोगों को पता लग जाएगा कि इसमें क्या-क्या चीज़ें करनी है। सो ये थी आज की पूरी सेशन। और एक चीज़ और ज़रा समझ लीजिए, टेस्ट सीरीज़ भी ओपन कर दी गई है, टेस्ट सीरीज़ की भी डिटेल आप लोगों को अभी बता दी जाएगी। कल आप लोगों का, कल यानी पंद्रह अक्टूबर का, पंद्रह अक्टूबर को एक डेमो के तौर पर, डेमोन्स्ट्रेशन के तौर पर कि टेस्ट सीरीज़ किस तरीके से वर्क करती है, क्या होगा, क्या चीज़ें होंगी। ये फिफ्टीन अक्टूबर से, फिफ्टीन अक्टूबर को इसके लिए एक मिनी टेस्ट रखा गया है। मिनी टेस्ट सभी लोगों के लिए ओपन है। यहाँ पर वन आवर का टेस्ट रहेगा, ठीक है, वन आवर का टेस्ट रहेगा, फाइव क्वेश्चन के आसपास रहेंगे और पांचों क्वेश्चन आप लोगों को अटेम्प्ट करना रहेगा विद इन वन आवर। जो टेस्ट की डिटेल्स है उसमें यह है कि आपको बारह बजे तक, बारह बजे तक पेपर जो है अटेम्प्ट कर लेना है। आप लोगों को nine to P M, nine to twelve P M के आसपास में पेपर अवेलेबल रहेगा। पेपर अटेम्प्ट कर लेना है। पेपर अटेम्प्ट करके आप लोग अपने आंसर्स की पीडीएफ बना करके ईमेल करेंगे। ईमेल कहाँ पर करेंगे? आप ईमेल करेंगे रिकग्निशन IAS, रिकग्निशन, ठीक है, एक सेकेंड यार, this is recognition I A S at Gmail dot com पे, ठीक है, एट जी मेल डॉट कॉम पे। यहाँ पर आप लोग अपना पेपर सबमिट कर देंगे। इवेल्युएशन होगी, शाम को फीडबैक मिल जाएगा और साथ ही साथ में डिस्कशन भी हो जाएगी। मतलब जो जो चीज़ें टेस्ट सीरीज़ में अवेलेबल होंगी वो लोगों को मिल जाएंगी। एक और चीज़, जो जो लोग भी ऑलरेडी टेस्ट सीरीज़ में इनरोल हो रखे हैं, पहले से इनरोल होकर के रखे हुए हैं, उनको वापस से लेने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि इस बार की जो फ़ी है वो रिलेटिवली थोड़ी सी हाइक है और उसके पीछे कारण ये नहीं है कि इन्फ्लेशन, उसके पीछे कारण इन्फ्लेशन भी है, बट उसके पीछे का जो मेन कारण है उसमें टेस्ट कुछ ऐड कर दिए गए हैं। नॉर्मली पहले ट्वेंटी टेस्ट हुआ करते थे, बट इसमें ट्वेंटी टू टेस्ट हैं। हालांकि ये बढ़ेंगे ही, घटेंगे नहीं। ट्वेंटी फोर टेस्ट मेरा प्लान है करने का।
ताकि फुल टेस्ट भी आप लोग प्रैक्टिस कर सकें। तो ज़्यादा प्रैक्टिस होगी, ज़्यादा टाइम मैनेजमेंट हो जाएगा, तमाम चीज़ें हो जाएंगी। तो जो लोग भी ऑलरेडी, अ, टेस्ट सीरीज़ इनरोल करके रखे हुए हैं उनको नए टेस्ट सीरीज़ में, अ, मतलब शिफ्ट कर दिया जाएगा। नए सिरे से आप लोग अटेम्प्ट करिएगा। कुछ क्वेश्चंस नए होंगे, कुछ क्वेश्चंस पुराने होंगे, तो ये चीज़ रहेगी। तो ये थी पूरी टेस्ट सीरीज़ और पूरी क्लासेस वगैरह के डिटेल के बारे में। जहाँ डाउट रहेगा वो पूछ लीजिएगा। बाकी अभी कैसे आप लोगों को इनरोलमेंट करनी है, वेबसाइट के बारे में वो सारी चीज़ें अभी वन बाई वन करके स्टेप वाइज बता दी जाएंगी, देख लीजिएगा। फिर भी कोई डाउट रहेगा तो आप लोग ईमेल के थ्रू या सोशल मीडिया चैनल्स के थ्रू जो ऑलरेडी बताई जा चुकी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी भी गई है, वहाँ से आप लोग देख करके जो डाउट रहेगा वो पूछ लीजिएगा, ठीक है। तो ये थी आज की पूरी सेशन और यहाँ स्टॉप करेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, thank you so much, bye bye. यहाँ पर आपको सिंपली करना ये है कि आपको यूआरएल में जा करके यहाँ पर recognition I S dot in आपको टाइप करना है। वेबसाइट आप लोगों की ओपन हो जाएगी। वेबसाइट ओपन होने के बाद में एक सेकेंड, यस, वेबसाइट आपकी ओपन हो जाएगी। ओपन होने के बाद में आपको नीचे स्क्रॉल करके जाना है। स्क्रॉल करने के बाद में आपको यहाँ पर कोर्सेज मिल जाएंगे। geography optional पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर फेज़ टू geography के नाम से कोर्स मिल जाएगा। इनरोलमेंट के लिए लिंक अप-, अ, अपडेट की जा चुकी है, आप इनरोल कर सकते हैं। इनरोलमेंट करने में यहाँ पर आपको, अम, क्लास की एक्सेस मिल जाएगी, शॉर्ट नोट की पीडीएफ्स मिल जाएंगे, प्लस साथ ही साथ में जो भी डाउट वगैरह रहेगा वो डाउट तो खैर सबके लिए ओपन रहेगा। तो ये मंथली बेसिस पर रहेगी और जैसे जैसे आगे कोर्स प्रोसीड करेगा वैसे वैसे आप मंथली आपको रिन्यू करना पड़ेगा। Normally it will take three to four months, तो ये तीन से चार मंथ्स के लिए आप लोग इनरोल कर सकते हैं। इनरोलमेंट करने के बाद में आप लोगों को क्लासेस पब्लिक हो जाएंगी। कोई डाउट रहेगा तो आप ईमेल कर सकते हैं।